हेलो एवरिवन, कॉंप्टिशन क्रेज यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आज हमारा टॉपिक है फीफा वर्ल्ड कप 2018 आज हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं तो चलिए सुरू करते हैं फीफा इस्टेंटफॉर्ड फेडरेशन इंटरनेशनल डिफट वाल एस्टोसियेशन यह इसका फुलफ़र्म होता है और यह 2018 में इसका 21 एडिशन को और इसका जो होस्ट कंट्री है रसिया इवेंट को किया गया अब हम बात करते हैं रसिया की तो रसिया की कैपिटल है मौस्को और करेंसी है रूबल और इसके जो प्रेसिडेंट है यानि रसियन प्रेसिडेंट ब्लमेदिर पुतिम और यह जो इवेंट हुआ है वो 14 जून से 15 जुलाई तक हुआ है एक मीने का इवेंट रहा और इस इवेंट को फ्रांस ने फीफा वर्ल्ड कप 2018 को जीता है इन्होंने ग्रोशिया को हराया चार दोसें अब हम फ्रांस की बात करते हैं तो फ्रांस की जो कैपिटल है वो है पेरिस करेंसी है यूरो और प्रेसिडेंट है इम्मेन्वल मेक्राउन और प्रेम मिनिस्टर है एड़ॉर्ड फिलिपे फ्रांस इस फीफा वर्ल कप वोन इन सेकेंड टाइम यानि फ्रांस ने ये फीफा 2018 वर्ल कप सेकेंड टाइम जीता है इससे पहले इन्होंने 1998 में जीता था यानि ये जो इविंट्स है या ये जो फीफा वर्ल कप है फ्रांस ने 20 सलवत जीता है और इन्होंने जो है क्रोशिया को वेट किया तो हम क्रोशिया की बात करते हैं क्रोशिया की कैपिटल है जहरेव करंसी है क्रोशियन कुना और इसके जो प्रेसिडेंट है कॉलिंजा गर्वर कितारोविक इन फीफा वर्ल्ड कप 2018 32 नेशन पार्टिसिपेट है यानि इसमें 32 टीमों ने पार्टिसिपेट किया जो डिवाइड़ेड है 8 ग्रुप्स 8 ग्रुप्स में डिवाइड़ेड है अब हम बात करें फीफा वर्ल्ड कप 2018 तो इसकी विनर टीम है वो है फ्रांस जो सेकंड टीम यानि जो रनर अब टीम है वो है क्रोशिया और जो थर्ड यानि सेमी फैनल में जो थर्ड टीम रही है वो है बैल्जियम और फोर्थ है इंग्लेंड फीफा के जो प्रेसिडेंट हैं वो है गिन्नी इंफेंटिनो तो इस इविन्ट को फ्रांस ने जीता है तो इसकी जो फ्रांस टीम के जो कोच है देदियर दैस चैम अब फीफा अवर्ड की बात करते हैं जो 2018 में मिले हैं तो गोल्डन बॉल अवर्ड यह गोल्डन बॉल अवर्ड मिला है लुका मॉट्रिक को जो क्रूशय की टीम के कैप्टन है गोल्डन बॉल अवर्ड इस इस में इंपोर्टेंट्स अवर्ड फोर यार कमिंग बैंकिंग या ओल कॉम्पेटिटिव एक्जैम्स ओके और एडिडास गोल्डन बूट अवर्ड यह मिलता है जो सबसे ज़्यादा मैक्सिम्म गोल या सबसे हाइस्ट गोल करता है तो यह किये है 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 हैरी केन ने जो इंग्लेंट से हैं इन्होंने 6 गोल किये अपनी टीम के लिए नेक्स्ट है गोल्डन ग्लोब अवर्ड जो गोल्डन ग्लोब अवर्ड है यह मिला है थिवोट कल्टो इसको जो बेलजियम से विलोंग करते हैं और जो फाइनल में मैन अव्दा मैच रहे वो है अन्टोनियो ग्रीजमन जो फ्रांस है अब हम बात करतें नेक्स्ट अवर्ड की तो फीफा यंग प्लेयर अवर्ड यह मिला है कैलियन मबपेस तो यह जो सबसे यंग प्लेयर है यानि यह 19 एर ओल्ड है कैलियन मबपेस जो फ्रांस है इनको फीफा यंग प्लेयर अवर्ड से समानित किया गया और next है FIFA Fair Play Trophy, यह Spain को दिया गया, यह जो FIFA Fair Play Trophy है, यह उस team को दिया जाती है, जिसकी एक tournament के अंदर performance consistency रहती है, उनको यह provide किया जाता है, और इनको जो yellow card दिया जाते हैं, तो वो है Spain को दिया गया, तो Spain की बात करें, तो इसकी capital है Madrid, और currency है Europe, अब next है Silver Ball Award, यानि जो Silver Ball Award मिला है Eden Hazard, जो Belgium से है, next है maximum goal in FIFA 2018, यानि किस team ने maximum goal किये FIFA 2018 में, तो यह किये Belgium ने जो 16 किये, अब maximum goal किस player ने किये, तो वो आपके England के हैं Harry Kane, जिन्होंने 6 goal किये, अब next है, final match कहां पर हुआ था, तो final match जो हुआ था, वो Luzon की stadium Moscow में हुआ था, रशिया में, अब हम कुछ बात करत है, history of FIFA, so the Federation International Football Association, यह found हुआ था, 1904 में, by the Swiss law, and it based on Zeris, 211 इसकी member association है, और इसका जो headquarter है, वो Zurich, Switzerland में, अब FIFA की जो official language है, चार official language है, English, French, German, Spanish, तो first World Cup was conducted in Uruguay, यानि जो पहला football FIFA World Cup हुआ, वो Uruguay में हुआ, 1930 में, and won by the host country, यानि यह Uruguay नहीं जीता था, World Cup has been held 20 times since 1930, Brazil has won maximum time, अब तक जो इस event से पहले, जो World Cup, वो 20 times हो चुका है, यह 1930 से शुरू हुआ, और इसमें जो Brazil country है, उसने maximum time जीता है, यानि 5 times जीता है, Italy and Germany hold the second place, यानि हम Italy और Germany की बात करें, तो इन्होंने second place को hold किया हुआ है, इन्होंने 4 times, इन्होंने individually teams ने जीता है, अब 2014 FIFA की बात करें, तो यह जो जीता था Germany ने, तो जो FIFA World Cup जो organized होता है, वो every 4 year में organized किया जाता है, Just one in a history of World Cup, two countries एक ऐसी हैं, जो host country रही हैं एक साथ, South Korea और Japan, यानि South Korea और Japan ने FIFA World Cup को 2002 में एक साथ organized किया था, यानि तोनों countries host थी, The World Cup was skipped in 1942 and 46, due to World War 2nd, यानि जो FIFA World Cup था, वो 1942 और 1946 ने World War के चलते इसको skip किया गया, Brazil has only nation to play in each tournament, यानि जो World Cup का जो tournament start हुआ है, वो 1930 से start हुआ है, तो Brazil है एक ऐसी country है, जिसने every tournament को उन्होंने खेला है, और every tournament में उन्होंने पार्ट्सपिट किया है, अब कुछ important facts हम discuss करते हैं, जो recently, जो FIFA World Cup हुआ है 2018 में, तो this is most important, तो देखो इसका जो prize money है, जो champion team को मिलेगा वो मिलेगा 38 million US dollar, यानि prize money for champion team, बिल भी 38 million US dollar, इसमें जो total match हुए है, वो 64 हुए है, official musket FIFA 2018, जावी वा का, official song की बात करें, तो official song of the tournament is live it up, इसका जो official song है इस tournament का, वो है live it up, इसका जो vocal दिया है, वो Will Smith ने दिया है, निकी जैम एंट एरा स्ट्रैफी ने दिया है, पहली बार FIFA World Cup tournament में, VAR system को use किया गया, यानि VAR मतलब Video Assistant Referee, यह एक technology based system है, काफी helpful करता है, decision लेने के लिए, और McDonald's इसका एक official food partner हा, World Cup 2018 के लिए, और इस tournament को 11 cities में organize किया गया, और 12 stadium में इसको खेला गया, Iceland and Panama would make their World Cup debates this year, यानि कि Iceland और Panama ने इस World Cup में, इस साल World Cup में debate किया, ओके, फीफा रेंकिंग की बात करें, तो फीफा रेंकिंग में पहली रेंक है, वो है जर्मनी की, और सेकेंड रेंक है ब्राजील की, और थर्ड रेंक है वेलसीन की, अब हम इंडिया की बात करते हैं, तो इ यह कतर में होगा, और जो इसका यह एडिशन होगा, वो बाइस में एडिशन होगा, तो यही थे फीफा बर्ड कप 2018 के important facts, तो I hope यह वीडियो आपको पशन्द आएगा, क्योंकि इस टाइप के questions, coming exams में पूछी जाते हैं, तो thank you friends, आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के स share करें, like करें, subscribe करें, और ऐसे ही हमारी वीडियो को देख देरें, thank you